नमस्कार पेरेंट्स, मैं dr.ShivaniDeswal हूँ। मैं बच्चों की लिवर ट्रांसप्लांट फिजिशियन हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों में और अडल्ट्स में लिवर ट्रांसप्लांट कैसे डिफरेंट होता है। लिवर एक बहुत ही ब्यूटीफुल ऑर्गन है जो हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। वो बाइल प्रोड्यूस करता है जो खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, वो टॉक्सिन्स को फिल्टर करता है, वो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स बनाता है और वो हमारे बॉडी को एनर्जी देता है ग्लाइकोजन सिंथेसिस के थ्रू। अगर लिवर किसी कारणवश खराब हो जाता है तो ये सारे फंक्शन लिवर नहीं कर पाता है। हम एंड स्टेज लिवर डिजीज तब कहते हैं जब हमें पता चलता है कि लिवर इतनी हद तक डिटोरिएट हो गया है कि बिना लिवर ट्रांसप्लांट के बच्चा सर्वाइव नहीं कर पाएगा। जो अडल्ट्स में लिवर ट्रांसप्लांट की इंडिकेशंस होती हैं वो होता है फैटी लिवर डिजीज, या अल्कोहल की वजह से लिवर सड़ जाता है, या हेपेटाइटिस बी या सी की वजह से लिवर सुकड़ जाता है जिसको हम सिरोसिस कहते हैं। बच्चों में लिवर ट्रांसप्लांट की इंडिकेशन जो सबसे कॉमनेस्ट है उसको हम बिलियरी एट्रीजिया कहते हैं। बिलियरी एट्रीजिया एक जन्म से बीमारी होती है जिसमें बच्चे की लिवर की नलियां ठीक से बनती नहीं है और जो बाइल है वो आंतों तक नहीं पहुंच पाता है और बच्चे की सफेद लेट्रीन आती है। इसकी एक सर्जरी होती है जिसको हम कसाई पोर्टोएंट्रोस्टमी कहते हैं, जो 90 दिन के विदिन करनी होती है। अगर किसी कारणवश 90 दिन तक ये सर्जरी नहीं हो पाती है तो देखा गया है कि 95% बच्चे 2 साल की उम्र तक बिना लिवर ट्रांसप्लांट के जी नहीं सकते हैं। इसमें हम लिवर ट्रांसप्लांट बच्चे को इंडिकेट करते हैं अगर बच्चे को बिलियरी एट्रीजिया के साथ बार-बार इन्फेक्शन और कोलेंजाइटिस होता है, या बच्चे को खून की उल्टियां होती हैं, या बच्चे के पेट में पानी भर जाता है, या बच्चे की ग्रोथ बहुत ही ज्यादा स्लो डाउन हो जाती है। दूसरी इंडिकेशन जो बच्चों में कॉमन है वो है एक्यूट लिवर फेलियर, जो या तो वायरल इन्फेक्शन हेपेटाइटिस ए या ई की वजह से होता है या किसी ड्रग और पॉइजनिंग की वजह से हो जाता है। तीसरी कॉमन इंडिकेशन बच्चों में जो देखी गई है वो है विल्सन्स लिवर डिजीज या मेटाबॉलिक लिवर डिजीज, जिसमें बच्चे के, अ, लिवर में कोई एंजाइम डेफिशिएंट होता है जिसकी वजह से लिवर ठीक से काम नहीं कर पाता है। कंपेयर टू अडल्ट्स, जहां पे donor को 50 to 60% of the liver, that is the right lobe of the liver donate करना पड़ता है, बच्चों में सिर्फ 20% ऑफ द लिवर ही डोनेट करना पड़ता है, जो हम लेफ्ट लोब की लेटरल सेगमेंट से लेते हैं या उसको भी रिड्यूस करके रिड्यूस लेटरल सेगमेंट करते हैं और बच्चे के वेट के हिसाब से बच्चे को लिवर देते हैं। जो बच्चे को लिवर दिया जाता है वो बच्चे की कैपेसिटी के हिसाब से एडिक्वेट होता है और बच्चे का पूरा काम करता है। अगर उसको जरूरत होती है तो वो खुद रीजनरेट करके बच्चे को कंप्लीट लिवर की तरह काम करता है। सिमिलरली जो donor अपना 20% पार्ट ऑफ द लिवर देता है वो 6 से 8 हफ्ते में एक नॉर्मल लिवर में दोबारा बन जाता है। बच्चे में दो टाइप के लिवर ट्रांसप्लांट हो सकते हैं, या तो कैडेवरिक लिवर ट्रांसप्लांट, जैसे कि कोई पेशेंट एक्सीडेंट से हॉस्पिटल में आता है और ब्रेन डेड होता है लेकिन उसका लिवर और हार्ट काम कर रहा होता है, तो अगर उसके रिलेटिव्स उसका लिवर डोनेट करने के लिए मानते हैं तो हम बच्चे को उसका स्प्लिट लिवर दे सकते हैं। दूसरा जो इंडिया में सबसे कॉमनेस्ट है वो है लिविंग donor liver transplant, जहां पे कोई रिश्तेदार, मम्मी पापा, ग्रैंड पेरेंट्स, भाई बहन या कभी केसेस में मामा मासी बच्चे को लिवर डोनेट करते हैं। जो लिवर की शॉर्टेज होने की वजह से living donor liver transplant India में ज्यादा कॉमन है और लिविंग donor liver transplant के सक्सेस रेट इंडिया में बहुत अच्छे हैं। देखा गया है कि जब बच्चे को लिवर ट्रांसप्लांट की जरूरत हो, अगर टाइमली लिवर ट्रांसप्लांट कर दिया जाए और उसको ज्यादा वेट ना कराया जाए तो उसका सक्सेस और भी ज्यादा बढ़ जाता है। इसीलिए living donor liver transplant India में सक्सेसफुली ज्यादा किया जा रहा है। को लिवर ट्रांसप्लांट की जरूरत है तो मम्मी या पापा या उसके ग्रैंड पेरेंट्स जो 18 से 55 साल की उम्र के हैं, जो आगे आते हैं और लिवर को डोनेट करने में अपनी विलिंगनेस दिखाते हैं। ऑफ कोर्स हमें donor इवैल्यूएशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम देखते हैं बहुत ही बारीकी से कि पेशेंट जो donor है वो हेल्दी होना चाहिए है, वो उसका फैटी लिवर नहीं होना चाहिए है, उसको hepatitis B, C, H I V infection नहीं होना चाहिए है, वो मेंटली और इमोशनली साउंड और केपेबल होना चाहिए। अगर हमें ये सब दिखता है donor में, तभी हम उससे बच्चे के लिए लिवर ट्रांसप्लांट के लिए इनकरेज करते हैं। एक एथिकल कमिटी बैठती है गवर्नमेंट की जो अप्रूव करती है donor की इवैल्यूएशन और फिर ही हम liver transplant surgery के लिए बच्चे पे जाते हैं। अगर आपके बच्चे को आपके फिजिशियन ने बोला है कि एंड स्टेज लिवर डिजीज है, सिरोसिस है, पोर्टल हाइपरटेंशन है और आपका बच्चे का लिवर अब मेडिकल थेरेपी से ठीक नहीं हो पा रहा है, तो आपको टाइमली एक लिवर ट्रांसप्लांट फिजिशियन से मिलना चाहिए, इस सर्जरी के बारे में अपने सारे डाउट्स क्लियर करने चाहिए, एक donor को इवैल्यूएशन शुरू करनी चाहिए और बच्चे का न्यूट्रिशन और वैक्सीनेशन अपडेट कराना चाहिए, सो दैट एक प्लान तरीके से आपके बच्चे की liver transplant surgery की जा सके।